इस वीडियो के अंदर हम लोग H T M L C S S को यूज़ करके काफ़ी अच्छा Login form क्रिएट करने वाले हैं। इसका डिज़ाइन आप लोगों के सामने है और ये काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है। इसके फीचर्स की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो, मैं आपको यहाँ पे जूम करके चेक करा देता हूँ। जूम करने पे ऑब्वियसली बैकग्राउंड के अकॉर्डिंग यहाँ पे थोड़ा सा ये ख़राब हो गया, बट हंड्रेड परसेंट जूम पे ये आप देख सकते हो प्रॉपर है, राइट। सबसे बढ़िया चीज़ है यहाँ पे ये कर्व जो आप देख सकते हो ऊपर लॉगिन के जगह पे। आप यहाँ पे ये बनाना सीखोगे और ये आप लोगों के लिए यहाँ पे न्यू होने वाला है। जैसे ही यूज़र नेम पे क्लिक करते हैं ये स्लाइड होकर के ऊपर जाता है और इस जगह पे आकर के एनिमेट होता है। सेम चीज़ password पे आप देखो इस चीज़ को कितना अच्छा इफेक्ट है। इसी के साथ साथ आपको अंदर मिल जाएंगे कुछ आइकन्स जो कि हम लगाना यहाँ पे सीखेंगे। रिमेंबर मी के लिए एक चेकबॉक्स है, फॉरगॉट password है, लॉगिन बटन है and don't have an account sign up. Obviously ये साइन अप काम नहीं करता है, लॉगिन काम नहीं करता है, राइट, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे डिज़ाइन है। अगर आप चाहते हो कि प्रॉपर तरीके से ये लॉगिन हो, लॉगिन होने के बाद इसका प्रॉपर इंटरफेस दिखे, तो इसके लिए आप चैनल के प्लेलिस्ट में जा सकते हो और यहाँ पे आपको जा कर के देखना है login and log out in P H P, उसके थ्रू आप इसको कर सकते हो। तो आज की वीडियो के अंदर हम लोग ये फॉर्म क्रिएट करेंगे। इसी के साथ साथ यहाँ पे आप देखोगे ये हिस्सा हमारा ब्लर है जो कि थोड़ा सा ग्लास का मैट फिनिश दे रहा है हमें। इसी के साथ अगर आप देखोगे तो ये जो हमारा फॉर्म है ना, ये ब्लर है। सी this, इस जगह पे जो बैकग्राउंड है वो ब्लर हो गया। और जूम करके दिखाऊं तो ये देखो इस जगह पे वो ब्लर हो गया। तो हमारा जो फॉर्म का इंटरफेस है उसको हम यहाँ पे ब्लर रखने वाले हैं। तो आज की वीडियो के अंदर हम लोग यहाँ पे यही फॉर्म क्रिएट करेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यूट्यूब के डिज़ाइन में यहाँ पे चेंजेस हुए हैं तो आपको चैनल का अबाउट अब देखने को नहीं मिलेगा, वो चला गया है यहाँ पे। इस जगह पे क्लिक करोगे ना तो खुल जाएगा और सारे लिंक्स यहाँ पे मूव हो चुके हैं, ठीक है, इस जगह पे, इंक्लूडिंग मेरे सोशल मीडिया के लिंक्स जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो। ऑल राइट, तो फटाफट से इस फॉर्म को बनाना स्टार्ट करते हैं। गूगल पे जाके आपको टाइप करना है डाउनलोड सबलाइम टेक्स्ट, सिंपली यहाँ पे क्लिक करें और यहाँ से जो भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके लिए डाउनलोड करें। मैंने 64 बिट किया है और मैं विंडोज़ 11 को यूज़ कर रहा हूँ। 10 के लिए भी आप यहाँ से कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट है। सबलाइम डाउनलोड होने के बाद उसको इंस्टॉल करें एंड सिंपली आपको इसको ओपन कर लेना है। ऑल राइट, तो ये कुछ हमारा प्रोजेक्ट है। इसके अंदर हमारा एक फाइल है और एक स्टाइल शीट है और दुनिया भर के मैंने बैकग्राउंड्स रखे हुए हैं। ये सारा मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, बैकग्राउंड का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसको डाउनलोड कर सकते हो इन इमेजेस को, ताकि आपका डिज़ाइन भी मेरी तरह ही दिखाई दे। तो ये मेरा एक Login form का मैंने फोल्डर क्रिएट किया है जो कि खाली है। आप इसको यहाँ से ड्रैग करो, सबलाइम में ला करके ड्रॉप करो तो कुछ ऐसा आ जाएगा लेफ्ट हैंड साइड पे। खैर ना भी आए तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। आपको अपने फोल्डर के ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट now अगर आप चेक करोगे ना तो ये खाली है, ठीक है। तो मैंने इसके ऊपर किया right click, new file, file पे क्लिक करें, सेव एज, मेक श्योर यहाँ पे ऑल फाइल सेलेक्टेड हो और आपको इसका नाम प्रोवाइड करना है। नाम आप कुछ भी रख सकते हो, तो मैंने कह दिया फॉर्म, लेकिन डॉट के बाद HTML होना चाहिए। तो ये हो गया हमारा form dot H T M L and simply आपको इसको सेव कर देना है। तो इस जगह पे आप देखोगे form dot H T M L यहाँ पे क्रिएट हो गया। यहाँ पे आप एरो पे क्लिक कर देना, राइट क्लिक करके न्यू फाइल, फाइल में जा करके सेव एज, और ये रहेगा हमारा style sheet, style dot C S S होना चाहिए ये, इस बात का आपको ध्यान रखना है। एंड सेव करें तो हमारे पास स्टाइल शीट और HTML का फॉर्म दोनों आ चुके हैं। HTML वाले पे आकर के आपको यहाँ पे टाइप करना है एंगल एंड एच टी लिख करके एंटर प्रेस करें, ये सारा कुछ अपने आप कर देगा। सबसे पहले यहाँ पे अपने फॉर्म को रन कर लेते हैं तो आप देखोगे कुछ ऐसा है, ऊपर लिखा हुआ है form dot H T M L. Obviously मुझे इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है और हम चाहेंगे कुछ अच्छा टाइटल आए, तो इसके लिए आप यहाँ पे टाइप करोगे Login form. जैसे ही इसको रिफ्रेश करेंगे आप देख सकते हो इस जगह पे आ चुका है Login form, तो टाइटल यहाँ पे प्रॉपरली हो चुका है। अब हमें रिक्वायरमेंट है कि हमारे इस फॉर्म को अपने स्टाइल शीट के साथ लिंक किया जाए, राइट। ये हमारा style dot C S S है, तो इसके अंदर मैंने प्रोवाइड किया बॉडी, बॉडी का एक बैकग्राउंड कलर कुछ भी रख दो आप, ये हो जाएगा आपका रेड। और इसको आपस में लिंक करना है। लिंक कैसे करोगे, हेड टैग क्लोज होने से पहले, तो इस जगह पे आकर के मैंने कहा link tag, style sheet reference में आ गया आपका style dot C S S, जो भी आपने नाम दिया है, हमने style dot C S S दिया हुआ है। तो अगर ये लिंक हो गया तो रेड कलर आ जाएगा, नहीं होगा तो आपको स्पेलिंग्स को ध्यान देना है। चलिए अब इस रेड की कोई ज़रूरत नहीं है, ये बस अंडरस्टैंडिंग के लिए था। तो स्टाइल शीट हमारा यहाँ पे लिंक हो गया। अब हम यहाँ पे कुछ आइकन्स का भी यूज़ करेंगे, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। ये मैंने कुछ आइकन्स यूज़ किए हैं फॉन्ट ऑसम के, आप चाहो तो फॉन्ट ऑसम 5 के आइकन्स यूज़ कर सकते हो, मैंने 4 के आइकन्स यूज़ किए हैं। गूगल पे जाके आपको टाइप करना है फॉन्ट ऑसम 4 सी डी एन, नीचे स्क्रॉल करते ही डब्ल्यू थ्री की वेबसाइट मिलेगी, यहाँ चले जाओ और ये जो लिंक टैग लगा हुआ है ना फॉन्ट ऑसम 4.7, इस वाले लाइन को अपना है कॉपी और अपने कोड में आकर के जस्ट इसके बाद कर दो इसको पेस्ट, ताकि उस आइकन को हम लोग यूज़ कर सके। तो अब हम यहाँ पे इसके HTML पार्ट को करते हैं। इस जगह पे मैंने बना दिया एक डिव, या फिर हाँ चलो डिव करते हैं। डिव हो गया हमारा, इसका एक क्लास होगा, मैंने दे दिया इसको कंटेनर। अब इसकी जगह पे एक्चुअली जो मर्जी टाइप कर सकते हो, फ़र्क नहीं पड़ता। और इसके अंदर कर दिया मैंने हेडर, हेडर के अंदर प्रोवाइड किया मैंने यहाँ पे एच थ्री, बेसिकली हेडिंग के लिए है। एच थ्री के अंदर मैंने लिखा है लॉगिन, ये जो आप देख सकते हो ना, ये एच थ्री या एच टू जो आपको सही लगे। रिफ्रेश करेंगे तो वो लिख करके आ चुका है। आई थिंक वो मैंने एच टू रखा था, तो मैं इसको कर देता हूँ एच टू।
सेव एंड रिफ्रेश, तो आप देखोगे ये प्रॉपर तरीके से आ चुका है। ऑलराइट, अब आप देखोगे ये हिस्सा है मेरे पास, एक तो आउटर बॉडी है हमारे पास जो वाइट बैकग्राउंड है, जिसका वाइट बॉर्डर है, और उसके अंदर जो है वो एक फॉर्म है। फॉर्म क्या होता है, जिसके अंदर हम कुछ टाइप कर सके, राइट। तो मुझे इसकी भी रिक्वायरमेंट है, तो अब हमें चाहिए एक फॉर्म। तो फॉर्म के लिए हम यहाँ पे लगा देंगे फॉर्म टैग। तो मैंने यहाँ पे कहा फॉर्म, फॉर्म के अंदर मैंने लगाया डिव, इसका स्टाइल शीट करना है तो इसके लिए क्लास की रिक्वायरमेंट है, तो मैंने कहा div class equals to wrapper, कुछ भी रख सकते हो आप, बस CSS में भी सेम चीज़ रखना। और इसके अंदर आकर के मैंने कहा मुझे इनपुट की रिक्वायरमेंट है, हम चाहते हैं यूज़र कुछ टाइप करे, यानी कि वो इनपुट करे। तो ये जो आप देख सकते हो ना बॉक्स, इसे हम इनपुट बॉक्स कहते हैं। तो मैंने कहा इनपुट टाइप इक्वल्स टू, क्या टाइप करेगा पर्सन, टेक्स्ट। तो इनपुट टाइप हो गया हमारा टेक्स्ट, ठीक है। अब इसको सेव कर लो और यहाँ आके रिफ्रेश करोगे तो आप देखोगे एक टेक्स्ट बॉक्स आपके सामने आ चुका है और यूज़र इसके अंदर टाइप कर सकता है। अब इसको एक आईडी भी एलोकेट कर देते हैं, क्योंकि आगे जा कर के मैं लेबल का यूज़ करने वाला हूँ। तो मैंने कहा आईडी इक्वल्स टू इनपुट। लेबल क्या चीज़ है मैं दिखा देता हूँ। ये जो लिखा हुआ है ना यूज़र नेम, ये कोई प्लेस होल्डर नहीं है, ये एक लेबल है, ठीक है। तो ये यूज़ करूँगा, इसलिए मैंने उसको आईडी भी एलोकेट कर दिया कि भाई इसकी आईडी क्या है, इनपुट है, ताकि मैं लेबल के अंदर इस इनपुट को यूज़ कर सकूँ। और मैं ये भी चाहता हूँ कि डायरेक्टली इस बटन के ऊपर कोई क्लिक करे तो आ जाए please fill out this field, कि भैया पहले यहाँ पे कुछ टाइप तो करो। तो इसके लिए हमें करना पड़ता है इसको रिक्वायर्ड। तो आप इसको कर दोगे रिक्वायर्ड। डायरेक्ट रिक्वायर्ड अगर काम ना करे तो रिक्वायर्ड इक्वल्स टू येस कर देना या फिर ट्रू कर देना, नॉर्मली वैसे ये चल जाता है, ठीक है। अब जैसा कि मैंने कहा हम यहाँ पे लेबल का यूज़ करेंगे, तो मैंने कहा लेबल, ये लेबल किसके लिए है, तो लेबल फॉर इनपुट। अब ये इनपुट टैग का नहीं है, ये इनपुट ये वाला है, जो भी आपने आईडी में लिखा होगा वही चीज़ आपको यहाँ रखना है। क्या लेबल चाहिए, तो मैंने कहा यूज़र नेम। तो अब ये जो यूज़र नेम लेबल आया है वो इस इनपुट के लिए है, क्योंकि इसके आईडी का जो स्पेलिंग है और इसका जो है लेबल फॉर, वो दोनों मैंने यहाँ पे मैच कर दिया है। अब हमें यहाँ पे रिक्वायरमेंट है एक आइकन की। अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे तो हमारे पास इस जगह पे एक आइकन लगा हुआ है, यूज़र का है एंड password के लिए password का लॉक का आइकन है। तो ये भी हमें यहाँ पे लगाना है। इसके लिए आपको गूगल पे आके टाइप करना है फॉन्ट ऑसम फोर आइकन्स, और अगर आप फाइव का यूज़ कर रहे हो तो फॉन्ट ऑसम फाइव आइकन, जिसका भी सीडीएन आपने इंक्लूड किया है। तो मैंने यहाँ पे सर्च किया फॉन्ट ऑसम फोर आइकन्स। आप देखोगे फॉन्ट ऑसम का वेबसाइट है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको एक सर्च बार मिलता है, सिंपली यहाँ पे सर्च करें यूज़र या जो भी आइकन आपको लगाना है वो सर्च करें और एंटर प्रेस करें। डिफरेंट डिफरेंट आइकन्स आपको यहाँ पे दिख जाएंगे।
आप देख सकते हो मुझे यहाँ पे ये वाला अप्लाई करना है, जो भी आपको अप्लाई करना हो। आप सिंपली उसके ऊपर क्लिक करोगे और यहाँ पे आपको आई क्लास का एक ऑप्शन मिलेगा। आपको ये एज इट इज़ कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आ जाएंगे हम लेबल के जस्ट बाद और यहाँ कर देंगे इसको पेस्ट एंड सेव। ध्यान दे, अगर ये एफ ए काम कर जाता है तो बहुत अच्छी बात है। कई यूज़र में हो सकता है एफ ए बी लगा हो या फिर यहाँ लगा हो, तो अगर ना काम करे तो बी लगा दो, और अगर ऑलरेडी लगा है और नहीं काम कर रहा तो उसको हटा दो, ठीक है। Save and refresh. सिमिलरली मैंने यहाँ पे password के लिए सर्च किया हुआ है जिसको हम लॉक कहते हैं। आप यहाँ पे सर्च करोगे ना बैक जा करके password आइकन, तो वो भी आप इसी तरीके से पिक कर सकते हो। मैंने ऑलरेडी किया हुआ है। चलिए, तो हमारा यहाँ पे आ गया text box, label and icon. तो यूज़र नेम के लिए तो बन गया। अब सिमिलरली हमें password के लिए चाहिए, तो ये पूरा का पूरा डिव कर लो यहाँ से कॉपी, थोड़ा सा कोड को किया मैंने सेपरेट एंड पेस्ट, ठीक है। तो टेक्स्ट की जगह पे कर देना है हमें password. अगर आप इसको टेक्स्ट छोड़ दोगे ना तो password, ये भले ही password है लेकिन ये शो होगा, हमें शो नहीं करना, तो इसको कर दोगे आप password. जब आप इसको password कर देते हो ना इनपुट टाइप, तो वो आ जाएगा स्टार फॉर्मेट में, सीधे डॉट फॉर्मेट में आएगा और वो शो नहीं होगा। ऊपर वाला टेक्स्ट है तो वो शो होगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा password. आईडी हो गया हमारे पास फिलहाल के लिए input, let's make it password, और लेबल हो गया ये password के लिए। अगेन ये वाला password जो है वो आईडी वाला है, यूज़र नेम की जगह पे कर दिया मैंने password, और यहाँ पे यूज़र की जगह पे हमें रिक्वायरमेंट है लॉक वाले आइकन की, जो कि मैंने ऑलरेडी सर्च किया हुआ है इसलिए मुझे पता है। आ गया password, ये आ गया लॉक का सिंबल, और ये बन गए हमारे दोनों फील्ड्स। अब इसके बाद हमें रिक्वायरमेंट है एक चेकबॉक्स की, जिसके अंदर लिखा हुआ है रिमेंबर मी। इसके लिए भी एक डिव बना लेते हैं ताकि इसको भी प्रॉपर तरीके से हम स्टाइल कर सके। तो इसके बाहर आ जाओगे आप। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक डिव क्रिएट कर लिया, so let's make a div. इसकी भी स्टाइलिंग हमें करनी होगी, तो इसको क्लास दे देते हैं, और ये आउटर एरिया है रिमेंबर का, तो let's make it remember underscore box की ये रिमेंबर वाले का बॉक्स है, यानी कि आउटर लेयर। आपने ऑलरेडी मेरे चैनल पे पढ़ा हुआ है HTML CSS, तो हम आउटर लेयर भी लेकर के चलते हैं, राइट। इसके अंदर एक और डिव बना दिया मैंने, इसका क्लास दे रहा हूँ मैं रिमेंबर, सिर्फ रिमेंबर, और इसके बीच में आकर के हम लगा देंगे input type equals to check box. फिलहाल के लिए हमें इसको नेम की कोई ज़रूरत नहीं है, तो मैं इसको यहाँ से रिमूव कर रहा हूँ। सेव करके रिफ्रेश करते हैं इसको। सो आप देख सकते हो एक चेक बॉक्स आ चुका है। अब इसके बाद मुझे एक मैसेज भी चाहिए ना, ये रिमेंबर मी, तो इसे कर लेता हूँ मैं कॉपी, चेक बॉक्स के बाहर आकर के कर दिया मैंने उसको पेस्ट, रिफ्रेश करेंगे तो ये आ गया एंड बेटर है। थोड़ा सा एक स्पेस दे करके देख लेते हैं। हो गया तो अच्छी बात है, वरना हम इसको with the help of CSS correct करेंगे। चलिए बेटर है। अब रिक्वायरमेंट है यहाँ पे फॉरगॉट password, मैं इसको यहाँ से कर लेता हूँ कॉपी और ये आएगा हमारे पास with the help of anchor tag. तो आप क्या करोगे, एक डिव के बाहर आ जाओ, यानी कि रिमेंबर मी के बाद जो डिव है ना उसके बाहर आकर के आपको लगाना है A H R E F equals to hash, यानी कि क्लिक करने पे कहीं भी मत जा। टेक्स्ट हो गया हमारे पास फॉरगॉट password. तो बेसिकली ये फॉरगॉट password क्लिकेबल होगा लिंक जैसा। तो बेसिकली ये फॉरगॉट password क्लिकेबल होगा लिंक की तरह। सी दिस, लिंक आ गया और क्लिकेबल है। क्लिक करने पे ऊपर आ रहा है हैश, क्योंकि हमने हैश लगा रखा है और किसी और पेज पे हमें रीडायरेक्ट नहीं करना है यूज़र को, राइट। अब आप आ जाओगे इस डिव के बाहर, यानी कि फॉर्म के ऊपर जो एक डिव बचा हुआ है ना उसके भी बाहर आ जाओ। रिक्वायरमेंट है एक बटन की, तो लगा दिया मैंने बटन टैग। क्या लॉगिन, क्या टेक्स्ट चाहिए उसके ऊपर, तो मैंने कहा लॉग इन। ये हो गया मेरे पास बटन का टेक्स्ट। तो आप देखोगे बटन बन जाएगा जिसके ऊपर लिखा हुआ है लॉग इन, ठीक है। बटन के नीचे भी हमें रिक्वायरमेंट है ये न्यू अकाउंट का, do not have an account, create an account. चलिए मैं इसको यहाँ से कर लेता हूँ कॉपी और इसके लिए भी एक डिव क्रिएट कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे आ गया, बटन के जस्ट बाद एक नया डिव बना लेते हैं ताकि इसकी स्टाइल शीट भी कर सके। इसका एक क्लास दे दिया मैंने साइन अप। इसके बीच में आएंगे, यहाँ पेस्ट किया मैंने message don't have an account और उसके बाद चाहिए मुझे ये टैग, इसमें लग जाएगा हैश और मैसेज को दोबारा पेस्ट करके ले लिया मैंने यहाँ से साइन अप। कि अकाउंट नहीं है तो कोई बात नहीं, यहाँ से साइन अप कर लो। सेव एंड रिफ्रेश करके देखते हैं, don't have an account, sign up. Sign up clickable इसलिए है क्योंकि इसको हमने एंकर टैग के अंदर रखा है। तो इसी के साथ HTML का पार्ट हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अगर कुछ माइनर से चेंजेस करने होंगे तो इसको हम कर लेंगे। ओके, अब हमें करना है यहाँ पे style dot C S S, यानी कि इसको प्रॉपर तरीके से दिखाना है ताकि इसका डिज़ाइन जो है वो दिखने में कुछ इस तरीके का हो। तो HTML complete हो गया। अब हम यहाँ पे करते हैं इसकी स्टाइल शीट को। ऑलराइट, तो अब हमें यहाँ पे CSS के पार्ट को कंप्लीट करना है। सबसे पहले मैं यहाँ पे अपने CSS को रीसेट कर दूंगा। जैसा कि आपको पता है HTML और CSS के कुछ प्रॉपर्टीज़ जो होते हैं वो अपने साथ कुछ मार्जिन, कुछ पैडिंग और बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ लेकर के आते हैं। हमें उनकी रिक्वायरमेंट नहीं है। एंड हाँ, एक चीज़ और, मैंने अपना स्क्रीन चेंज किया है। अब मैं बहुत बड़ा मॉनिटर यूज़ करता हूँ, सो मैं भूल गया था कि मैं पहले के ट्यूटोरियल्स में बार बार जूम करता था। अब इतना स्क्रीन साइज़ बड़ा हुआ है तो मुझे रिक्वायरमेंट नहीं होती है, तो मैं इसको जूम नहीं कर रहा था, बट सडनली मुझे याद आया कि हाँ आप लोगों को प्रॉब्लम हो सकता है। सो सी दिस, यहाँ पे कुछ गैप है एंड ऊपर भी गैप है जो कि अपने आप आया ना, आपने ना मैंने इसके लिए अभी तक कुछ नहीं किया। हम चाहते हैं कि ये ना रहे, जितनी भी रिक्वायरमेंट होगी हम उसको अपने अकॉर्डिंग देंगे, राइट। तो इस चीज़ को हमें रीसेट करना है। आप बॉडी लिख सकते हो, आप HTML लिख सकते हो या फिर आप स्टार लिख सकते हो। स्टार का मतलब है ऑल, जितने भी HTML के टैग्स हैं या फिर CSS के प्रॉपर्टीज़ हैं, ओवरऑल एक वेब पेज के ऊपर जो भी है उस सब के लिए। मैंने कहा उन सभी का जो मार्जिन है ना वो हो जाए ज़ीरो। सिमिलरली मैंने इसका पैडिंग भी कर दिया यहाँ पे ज़ीरो, कि मार्जिन और पैडिंग इन दोनों की हमें रिक्वायरमेंट नहीं है। अब अगर आप इसको रिफ्रेश करोगे ना सेव करके, तो सी दिस, ये ऊपर जितनी बाय डिफ़ॉल्ट रहती है वो तो रहेगा, थोड़ा बहुत तो रखेगा ही, लेफ्ट से पूरा गायब हो गया एंड ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा ये शिफ्ट हो गया, राइट, जो कि आप इसको देख सकते हो। इसी के साथ साथ मैं यहाँ पे कर देता हूँ बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स। अगर आपने मेरे डिज़ाइनिंग के ट्यूटोरियल्स को फॉलो किया है तो आपको पता है इससे क्या होगा, जब भी दो डिव आपस में आएंगे तो वो ओवरलैप नहीं करेगा, उनके बॉर्डर्स आपस में इंटरसेक्ट नहीं करेंगे और प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा। अब आते हैं बॉडी पे, तो मैंने कहा बॉडी, बॉडी एक टैग है तो हम डायरेक्टली लिख सकते हैं। फ्लेक्स बॉक्स का यूज़ करेंगे तो मैंने कर दिया इसको डिस्प्ले फ्लेक्स। आइटम्स की अलाइनमेंट कहाँ पे रहेगा तो मैंने कह दिया सेंटर, तो चीज़ें यहाँ पे सेंटर में चली जाएंगी, ठीक है। इसी के साथ साथ हमें देना होता है जस्टिफाई कंटेंट, और जो भी आपको रखना है वो सेव करके रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हो इस तरीके से सेंटर में आ चुका है, जो कि हमारा है एक्स एक्सिस। वाई एक्सिस के ऊपर हम इसको ले आएंगे। मैंने कहा एक मिनिमम हाइट होगा, let's go with hundred V H. हम इसको बाद में कम ज़्यादा करेंगे ऑब्वियसली। सेव करके इसको रिफ्रेश करते हैं तो ये आ गया कुछ इस तरीके से। हंड्रेड पे काम ना करे तो कम ज़्यादा करके देख लेना, ये आपके स्क्रीन साइज़ के ऊपर डिपेंड करता है। अब फाइनली हमें लगाना है बैकग्राउंड पे एक इमेज। ये जो आप इमेज देख पा रहे हो ना, पीछे जो पिक्चर लगा हुआ है या फिर फोटोग्राफ लगा हुआ है, ये इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप गूगल पे जाके भी टाइप कर सकते हो स्पेस बैकग्राउंड 1920 मल्टीप्लाई बाय 1080, यानी कि 1920 एक्स 1080 आपको मिल जाएगा कुछ ना कुछ अच्छा सा, ठीक है। तो यहाँ पे आकर के मैंने कहा इसको बैकग्राउंड URL, और इस बीच में हमें देना है अपने इमेज का पाथ। तो जहाँ पे मेरा पूरा फाइल है ना, उसी जगह पे मैंने अपने इमेज को रखा है। इसका नाम है बैक थ्री। राइट क्लिक करके आपको जाना है इसके प्रॉपर्टीज़ पे। प्रॉपर्टीज़ पे जाने का इसका नाम देख लो एंड इसका टाइप क्या है, जेपीजी है, जेपीईजी है, पीएनजी है, एसवीजी है, वो आप इसको एक बार देख लो। मेरे केस में जेपीजी है, यानी कि back three dot J P G same folder में है, ठीक है। तो मैंने कर दिया back three dot J P G. See this, background में इमेज अप्लाई हो गया। अगर आपने इमेज नेट से डाउनलोड किया है, इमेज छोटा है काफ़ी या काफ़ी बड़ा है और आपके केस में इमेज रिपीट हो रहा है, यानी कि इमेज कहीं पे ख़त्म हो गया और उसके बाद फिर से शुरू हो गया, उसे कहते हैं हम रिपीट। आप चाहते हो वो ना हो तो इसके लिए आप यहीं पे लिख दोगे नो रिपीट। देन आपको कर देना है सेव एंड रिफ्रेश, तो आपका जो इमेज है ना वो रिपीट नहीं होगा। बट ध्यान देना फिर वो छोटे पे आके रुक जाएगा, तो उसकी भी अलाइनमेंट करनी पड़ती है फिर, ठीक है। तो अगर आपका इमेज सेंटर वगैरह में नहीं आ रहा है ना तो उसको फिर आपको अलाइन करना पड़ेगा। इकट्ठे लिख रहा हूँ मैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे कर देना है सेंटर सेंटर स्लैश कवर, हो जाएगा आपका सही, ठीक है। अभी आप देखोगे थोड़ा ऊपर चला गया और मुझे एक्चुअली पहले वाला ही ठीक लग रहा था, या फिर अगर आपको ये रखना है तो ये रखो, डिपेंड करता है इमेज के ऊपर उसका रेजोल्यूशन क्या है, क्वालिटी क्या है, उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो आप इसको यहाँ पे अप्लाई कर लोगे। अब फाइनली आते हैं हम लोग अपने इस पे, सी दिस.
यहाँ पे हमने क्रिएट किया हुआ है कंटेनर। कंटेनर क्या है बेसिकली, मैंने आपको कहा था ये पूरा का पूरा हिस्सा जो आउटर एरिया होगा वो कंटेनर है, उसी के अंदर हम सारा काम कर रहे हैं, राइट। तो यहाँ पे आ गया कंटेनर, एक क्लास बना रखा है तो आपको डॉट के साथ उसको रखना है। तो कंटेनर का मैंने अप्लाई किया बॉर्डर, सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए। मैंने कहा two pixel solid white. Colour combinations को आप अपने अकॉर्डिंग चेंज करते रहना। तो आप देखोगे टू पिक्सल सॉलिड वाइट यहाँ पे आ चुका है। सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए है, बाद में इसका मैं प्रॉपर्टीज़ वगैरह को चेंज कर दूंगा। तो एक यहाँ पे विड्थ एलोकेट करते हैं, मैंने कहा width, let's go with 350 pixels. हाँ, अब जो मेरा स्क्रीन साइज़ है वो 27 इंचज़ का मॉनिटर है, रेजोल्यूशन है 1920 1080, कंप्यूटर में कोई भी ग्राफिक कार्ड नहीं लगा है। तो मेरे केस में 350 पिक्सल्स यहाँ पे आया है। हो सकता है आपके स्क्रीन का रेजोल्यूशन हो 1366768, तो आपके केस में ये बहुत बड़ा दिखेगा, और अगर ग्राफिक कार्ड लगाया तो और छोटा दिखेगा। तो इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए आप परसेंटेज का भी यूज़ कर सकते हो, ताकि किसी भी स्क्रीन पे देखे वो बराबर दिखेगा स्क्रीन के अकॉर्डिंग, या फिर फ़िलहाल के लिए आप इसको कम ज़्यादा करके अपने अकॉर्डिंग मैनेज कर लेना, ठीक है। थोड़ा सा गैप एलोकेट करना है हर तरफ से, तो मैंने कहा padding, I think 20 pixels will be sufficient. तो आप देखोगे इस तरफ से, नीचे से एंड इधर से गैप आ गया, पहले चिपका हुआ था आपस में। इसी के साथ साथ बॉर्डर रेडियस भी मैंने यहाँ पे प्रोवाइड किया, बॉर्डर रेडियस हर तरफ से 10 पिक्सल्स। अभी ये देखो, ये जो है ना शार्प है, ये जो एजेस है, अब ये हल्का सा राउंड हो जाएगा, सी दिस. तो ये करता है हमारा बॉर्डर रेडियस। चलो बॉर्डर 2 पिक्सल से काम तो नहीं बनेगा, let's make it 4 pixels, control 0, दोनों आपस में मैच हो रहे हैं, ठीक है। अब एक चीज़ आप नोटिस करोगे, इस केस में ये जो है ना कलर, जो पीछे का कलर है वही कलर हमारे फॉर्म पे दिख रहा है, जिसको मैंने ब्लर किया हुआ है। आप देख सकते हो माउंटेन इस जगह पे है, इस जगह पे ग्रीन शेड है, इस जगह पे स्पेस है, यहाँ पे ये जो, जो भी है, ये नेब्यूला है, जो भी है उसका फायर दिख रहा है यहाँ पे, राइट। लेकिन अगर आप इसमें देखोगे ना तो ये देखो आप कुछ अजीब सा दिख रहा है। अब मैं इसमें वाइट वाइट बैकग्राउंड कलर कुछ भर दूँ तो चलो बात अलग है, बट स्टिल प्रॉब्लम कहाँ पे आता है ना, आपका जो ये टेक्स्ट फील्ड है उसके अंदर भी वाइट कलर भरा हुआ है, हम ये भी नहीं चाहेंगे। और कई केसेस में हो सकता है इसके भी कलर आए, तो मैं चाहता हूँ ये पहले तो ट्रांसपेरेंट हो जाए, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो आप कर दोगे ट्रांसपेरेंट, सेव एंड रिफ्रेश। मेरे केस में ऑलरेडी ट्रांसपेरेंट था तो फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा, इसको हम अलग से करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया ट्रांसपेरेंट। अब आता है ये जो बैकग्राउंड है इसके ऊपर एक फ़िल्टर अप्लाई करना है जो कि है ब्लर। जूम करके दिखाता हूँ अभी कैसा है। और यहाँ पे आकर के मैंने कहा बैकग्राउंड फ़िल्टर, इसको कर दिया मैंने ब्लर। कितना ब्लर करना है वो आपको बताना पड़ता है। So let's go with 25 pixels, कम ज़्यादा करके देख लेना डिपेंडिंग अपॉन आपका इमेज। तो अभी कुछ इस तरीके का है। ऑल राइट, नॉट बैकग्राउंड, ये होगा बैकड्रॉप।
सेव एंड रिफ्रेश। आप देखोगे 25 पिक्सल्स पे कुछ इस तरीके का है। जूम कम करता हूँ तो इस तरीके का है, बहुत ज़्यादा है। So let's make it 10। I think manageable है, कम ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग कर लेना। 10 भी नहीं दूंगा मैं इसको। ऑल राइट, ये ठीक लग रहा है मुझे। कंटेनर के पोजीशन को रिलेटिव कर देते हैं। चलिए बेटर है। अब आप देखोगे जो कंटेनर लगा रखा है मैंने, उसके अंदर मैंने लगा रखा है हेडर। बेसिकली ये जो हमारा आउटर बॉक्स है ना, वाइट वाला, ये हो गया कंटेनर। उसके अंदर मैंने हेडर टैग यूज़ किया हुआ है जिसके अंदर सारे काम किए हुए हैं। मैं कहता हूँ इसकी स्टाइल शीट क्रिएट करनी है, तो मैंने कहा यहाँ से इसको कॉपी करो, डॉट के साथ पेस्ट। इसके अंदर है हमारा हेडर टैग, इसकी स्टाइल शीट क्रिएट करनी है। ऊपर का पोजीशन हमने रिलेटिव कर दिया तो यहाँ हो जाएगा एब्सोल्यूट। थोड़ा बहुत फ़र्क देखने को मिला। अब ये बिगड़ गया है, so let's make it top से ज़ीरो पिक्सल्स। पिक्सल लिखो ना लिखो, ज़ीरो लिख दिया तो एक ही बात है। चलिए ऊपर जाके चिपक गया। I think मैंने हाइट नहीं दिया इसका, ये प्रॉब्लम कर रहा है। विड्थ तो दे दिया मैंने, हाइट हंड्रेड वी एच लगाया तो था, इस जगह पे लगाया था। ऑल राइट, थोड़ा सा हाइट भी एलोकेट कर देते हैं। सो हमारा बॉडी टैग यहाँ पे दे रखा है हमने इसका विड्थ वगैरह। लेट्स गो विद हाइट। चलिए काफ़ी ज़्यादा हो गया, आई थिंक मैच कर रहा है। अब मैंने जब इसको टॉप किया ना तो ये टॉप पे चला गया, जो कि आपने यहाँ पे देखा, सी दिस, टॉप से ज़ीरो। बट मैं लेफ्ट से इसको 50% करता हूँ ताकि ये इस जगह पे आकर के लाई करे, ठीक है। तो लेट्स मेक इट लेफ्ट 50%, कम ज़्यादा करके देख लेना। तो ये आ गया कुछ इस जगह पे। ऑल राइट, एक चीज़ मैं यहाँ पे नोटिस कर रहा हूँ, इसका अलाइनमेंट ख़राब है। इट मीन्स कोड में कहीं ना कहीं फॉल्ट हुआ है। जितना मैं चेक कर पा रहा हूँ, यहाँ पे हमने हेडर स्टार्ट किया जो कि बेसिकली हेडिंग के लिए था और पूरे फॉर्म के लिए नहीं था या पूरे पेज के लिए नहीं था। बाय मिस्टेक मैं उसको यहाँ तक ले आया और उसको मैंने लास्ट में कर दिया, तो सारा कुछ चला गया हेडर में, जिसकी अभी रिक्वायरमेंट नहीं है। तो आप क्या करोगे, एच टू के जस्ट बाद अपने हेडर को कर दोगे क्लोज, बाकी चीज़ें एज इट इज़। यहाँ पे आके रिफ्रेश। एक चीज़ और, अगर आपको इम्पैक्ट देखने को ना मिले तो CSS जनरली क्या करता है ना, हिस्ट्री स्टोर कर लेता है। तो आप कंट्रोल एच प्रेस करो और वेब ब्राउज़र की हिस्ट्री को क्लियर करो, चेंजेस आपको दिखाई देंगे। और ये हो सकता है आपको मल्टीपल टाइम्स करना पड़े, लाइक आपने दो चार मिनट कोड कर लिया फिर आपको चेंजेस नहीं मिले तो फिर करना पड़ेगा। हिस्ट्री डिलीट करते टाइम एक ध्यान देना, फेसबुक, जीमेल जो भी आपने लॉगिन किया हुआ है वो सब उड़ जाएगा, तो आपको दोबारा से लॉगिन करना पड़ेगा। तो मेक श्योर आपको उसका आईडी password याद हो तो ही हिस्ट्री क्लियर करे। एक शॉर्टकट भी है, कंट्रोल एफ फाइव प्रेस करोगे तो सही तरीके से लोड हो जाता है जनरली, ठीक है। ऑल राइट, तो यहाँ पे आकर के मैंने इसको अब कहा transform translate X, transform translate X minus fifty percent. All right, अब देखोगे ये हमारा सही तरीके से आ गया। अब मैं ये चाहता हूँ ना कि ये एक वाइट सा एरिया बन के आए। बेसिकली वो कुछ नहीं है, एक नॉर्मल सा एक पीस है जिसको हमने यहाँ पे बेसिकली वाइट कलर दिया हुआ है और बाद में यहाँ पे रेडियस अप्लाई किया हुआ है, ठीक है। बट अभी उसको कर नहीं सकते, रीज़न इज़ ये देखोगे आपस में कंजेस्टेड है, बहुत ज़्यादा चिपका हुआ है। अब इतना चिपका रहेगा तो ये अच्छा भी नहीं लगेगा, राइट। तो हम क्या करेंगे, कुछ पैडिंग एलोकेट कर देते हैं यहाँ पे। तो मैंने कहा इसको पैडिंग टॉप और बॉटम से टेन पिक्सल्स, लेफ्ट और राइट से ट्वेंटी पिक्सल्स। ऑल राइट, इसको सेव एंड रिफ्रेश। तो थोड़ा सा गैप आ गया और ऊपर थोड़ा गैप मिल गया। यहाँ पे आप देखोगे तो मैच कर रहा है ऊपर का गैप, ठीक है। फॉर्म को हम यहाँ पे अलाइन कर देंगे। सबसे पहले इसको मैं यहाँ पे एक कलर एलोकेट कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे कहा background colour white, see this white colour हमारे पास यहाँ पे आ गया। अब मैं ये चाहता हूँ कि यहाँ पे कर्व बन के आए। कर्व आपको अभी दिखाई नहीं देगा, रीज़न ये है कि फॉर्म काफ़ी कंजेस्टेड है। तो एक काम करते हैं, पहले फॉर्म का कोड करते हैं यहाँ पे। तो मैंने कहा यहाँ पे फॉर्म मार्जिन टॉप, टॉप से थोड़ा सा गैप लेकर के आना है, कम ज़्यादा इसको करके देख लेना। मैंने यहाँ पे कहा इसको 80 पिक्सल्स, चलिए गैप आ गया। अब आते हैं वापस इसके ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे आकर के मैंने कहा बॉर्डर रेडियस चारों एंगल से प्रोवाइड करेंगे हम लोग इसको। तो आई थिंक अपने अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत एडजस्ट कर लेना। Zero zero twelve pixels, twelve pixels, save. तो ये ज़ीरो हुआ, ये वाला भी ज़ीरो हुआ, ये ट्वेल्व हुआ और ये ट्वेल्व हुआ। अगर मैं इससे देखूं तो ये ज़्यादा हो गया, वैसे तो ठीक ही है, कोई दिक्कत नहीं है, but let's make it ten. चलिए मैच कर रहा है। जो ऊपर का हिस्सा है वो हम क्रिएट कर लेंगे। फिलहाल अपना देखो कि ये हमारा मैच कर रहा है सही तरीके से। अब आते हैं फॉर्म के ऊपर। Let's make it display flex, flex direction, column. अभी एक्चुअली वो रो वाइज है, जैसे ही मैं इसको रिफ्रेश करूँगा वो कॉलम वाइज हो गया और कुछ चीज़ें यहाँ पे इम्प्रोवाइज़ हो गई। थोड़ा सा यहाँ पे गैप भी एलोकेट कर देता हूँ मैं। So let's make it gap twenty pixels. Now ये कलर कॉम्बिनेशन यहाँ पे थोड़ा सा अजीब है, बट होप सो ये वर्क कर जाएगा। ऑल राइट, गैप आ चुका है यहाँ पे, तो हम कलर को इग्नोर कर सकते हैं। बेसिकली यहाँ पे ना ग्रिड गैप लिया होता है लोगों ने, क्योंकि अभी तक मैंने यहाँ पे कोई ग्रिड वगैरह क्रिएट किया नहीं है, दैट्स वाई डायरेक्ट गैप लिखा हुआ है मैंने। अब यहाँ पे हम लोग अपने इनपुट टाइप को सही करते हैं। अब आप अगर ध्यान से देखो तो ये डिज़ाइन और ये वाला डिज़ाइन दोनों के लिए डिज़ाइन अगर मैं कॉमन करूँ तो भी चल जाएगा, डिफरेंस कुछ है नहीं। आप देखोगे दोनों सेम है, हाइट विड्थ, इसका यहाँ से राउंडनेस है, कर्व है, बस आइकन चेंज है, वो हम कर लेंगे और वो ऑलरेडी यहाँ पे किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे डायरेक्ट मैं इनपुट नहीं लिखूंगा, इनपुट लिखूंगा तो बटन का कोड भी एज इट इज़ हो जाएगा, जिसकी एज सच अभी रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आकर के मैंने कहा जो हमारा इनपुट टैग है आपको याद होगा फॉर्म टैग के अंदर, फॉर्म टैग फॉर्म के अंदर हमने इनपुट ले रखा है दो, एक टेक्स्ट एक password. तो मैंने कहा इनपुट के अंदर जिसका type equals to, double quote के अंदर दे रहा हूँ मैं इसको, टेक्स्ट है, यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास comma, control C control V, साथ ही साथ password. स्पेसिफाई इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अगर डायरेक्ट इनपुट करेंगे तो फिर बटन भी वैसा ही बन जाएगा। अगर आपकी रिक्वायरमेंट है तो आप डायरेक्ट इनपुट से भी काम कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे कॉमा नहीं आएगा क्योंकि ये लास्ट है। मैंने कहा सबसे पहले तो गैप एलोकेट कर with the help of padding, let's make it ten pixels. चलिए ये आपस में पैडिंग आ गया यहाँ पे। आप देखोगे इस जगह पे ऊपर और नीचे और साइड में कुछ गैप आ गया, पहले नहीं था ऐसा। तो हमारे पास आ चुका है पैडिंग। ये बॉर्डर हमें देना है वाइट कलर का, ठीक है। तो इसको यहाँ पे मैंने कहा border two pixel solid white, save and refresh तो आ चुका है, वो दिख इसलिए नहीं रहा क्योंकि ये भी हमारे पास वाइट है, ठीक है। जब मैं इसको ट्रांसपेरेंट करूँगा तो वो दिखाई देगा, और इससे पहले ये छोटा लग रहा है काफ़ी। सो विड्थ मैंने कहा जो मेरा फॉर्म का डिव है बेसिकली उसका पूरा हंड्रेड परसेंट एरिया कंज्यूम कर ले, तो हंड्रेड परसेंट हो गया। इस साइड इसलिए नहीं हुआ क्योंकि पैडिंग भी दिया हुआ है हमने। बॉर्डर रेडियस यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ मैं, कम ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग करके आप देख लेना। तो अभी क्या होगा, ये कर्व हो जाएगा यहाँ से, तो आप देख सकते हो बॉर्डर रेडियस यहाँ पे अप्लाई हो गया। जब हम क्लिक करते हैं तो आप देखोगे, मैं जूम करके दिखाता हूँ आपको, ये ब्लैक कलर का आउटलाइन आ रहा है और ये मुझे नहीं चाहिए। ये क्लिक करने पे ही आता है और इसको हम आउटलाइन बोलते हैं। मैंने कहा आउटलाइन नन, सी दिस. अब कितना भी क्लिक करो आपका आउटलाइन नहीं आएगा। फाइनली बैकग्राउंड कलर को ट्रांसपेरेंट कर देते हैं ताकि जो हमने बॉर्डर लगा रखा है वाइट कलर का वो प्रॉपर तरीके से यहाँ पे दिखाई दे। तो बैकग्राउंड कलर ट्रांसपेरेंट, तो ये हो गया ट्रांसपेरेंट। और जो भी हम यहाँ पे देख सकते हो ये टू पिक्सल से बात नहीं बना, सो आई थिंक थ्री या फिर फोर, फोर ज़्यादा हो गया, सो लेट्स मेक इट थ्री. जितना आपको अच्छा लगे उतना आप रख लेना। एक चीज़ और, जब मैं टाइप कर रहा हूँ तो ये चीज़ें दिख नहीं रही मुझे। सी दिस, अंडरलाइन को इग्नोर करो, वर्ड मैंने यहाँ पे कुछ भी रैंडम टाइप किया, डेट्स वाई आ रहा है। मैं चाहता हूँ इसका कलर हो जाए वाइट। सिंपल है, आप लिखो कलर वाइट, परफेक्ट। अब आते हैं अपने HTML पे, और हमने बना रखा है यहाँ पे रैपर जो कि हमारे फॉर्म टैग के अंदर है। डॉट के साथ मैंने पेस्ट किया कि अब इसका स्टाइल शीट क्रिएट करना है। सबसे पहले तो हो जाएगा इसका पोजीशन रिलेटिव, Display flex, align item center, save and refresh. अब आ गया यूज़र नेम इस जगह पे। खैर इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये हमारा लेबल है, आपको याद होगा, और ये आइकन है। अगर आप यहाँ पे आकर के देखोगे ना तो हमने बना रखा है लेबल। लेबल किस चीज़ के लिए? Label for input, input type, input यानी कि इनपुट टाइप के लिए, टेक्स्ट के लिए, और दूसरा हमने इसी के लिए लेबल बना रखा है, राइट। तो मैंने यहाँ पे कहा लेबल का स्टाइल शीट क्रिएट करना है। सबसे पहले तो इसका पोजीशन कर दिया एब्सोल्यूट, ऊपर हमने रिलेटिव दे दिया है, अब हमने कर दिया इसको एब्सोल्यूट, ये आ गया इस जगह पे। शिफ्ट कर लेंगे इसको, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने कहा लेफ्ट में चिपका हुआ है तो थोड़ा सा टेन पिक्सल्स, तो थोड़ा सा टेन पिक्सल्स यहाँ पे शिफ्ट कर। टेन से काम ना बने तो कम ज़्यादा करके देख लेना। ऑब्वियसली इसका कलर भी वाइट करना पड़ेगा। So let's make it colour white. चलिए विजिबल है। आई थिंक यहाँ पे बड़े तरीके से लिखा हुआ है और यहाँ पे छोटा है। So font size let's go with fifteen pixels. Okay, eighteen काफ़ी ज़्यादा हो गया। सो सेवनटीन और सिक्सटीन, लेट्स मेक इट सेवनटीन। चलिए मैं इसको इतने पे ही रख रहा हूँ। अब आते हैं आइकन पे। ये जो हमने आई टैग लगा करके ये यूज़र और password लगा रखा है, ये जूम करके आप देखो इस जगह पे दो आइकन्स है जो कि लगे हुए हैं हमारे आई टैग से। तो मैंने कहा इसका स्टाइल शीट क्रिएट करेंगे। सो इस जगह पे आकर के आई पोजीशन एब्सोल्यूट और कर देंगे इसको सेव। चलिए ये भी आ गया इस जगह पे। कंट्रोल ज़ीरो से ऐसा करके दिखा देता हूँ आपको, बट ये मुझे लेफ्ट पे तो चाहिए नहीं, ये मुझे चाहिए राइट हैंड साइड पे, और राइट हैंड साइड पे यहाँ भी गैप आए तो इसको हमने टेन पिक्सल्स का गैप दे रखा है ना, आप देखोगे ऊपर सी दिस. तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, मैंने कह दिया भाई राइट पे चले जा। राइट पे जब जाना तो टेन पिक्सल्स का गैप रखना, ज़ीरो कर दोगे बेसिकली तो वो चिपक जाएगा। अब आ गया वो राइट पे, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, एंड इसका भी कलर कर देंगे हम लोग यहाँ पे white. Perfect. Control zero, zoom वापस हंड्रेड परसेंट। अभी यहाँ पे जो मैं नोटिस कर पा रहा हूँ वो ये है कि फॉन्ट साइज़ थोड़ा सा हमें करेक्ट करना है। फॉन्ट साइज़ फिफ्टीन पिक्सल्स, कम ज़्यादा करके देख लेना। आई थिंक हम इसको कम कर सकते हैं, so let's make it fourteen. Save and refresh. All right, दोनों आपस में सही दिख रहे हैं। जैसे ही मैं इसके हाइट को अलाइन करूँगा ये सही लगेगा। अब यहाँ पे हमारे पास चेक बॉक्स, सेम चीज़ यहाँ भी है।
तो इसको यहाँ पे करेक्ट करते हैं। तो आई थिंक इसको हमने क्लास दिया होगा। So let's scroll. Check box को हमने दे रखा है रिमेंबर बॉक्स, मैंने इसको कर लिया यहाँ से कॉपी, डॉट के साथ किया इसको paste, display flex, align item center, थोड़ा सा गैप मेंटेन करेंगे। So let's make it gap five pixels, save करेंगे। एक बार जूम करके देख लेते हैं यहाँ पे, ये कुछ इस तरीके से है। रिफ्रेश किया तो आप देखोगे कुछ ऐसा आ गया और जो अलाइनमेंट है वो प्रॉपर हो गया। ऑल्दो इतना छोटा सा बॉक्स है तो प्रॉपरली आपको मालूम नहीं पड़ेगा, but still. Font size 12 pixels, colour हो जाएगा हमारा वाइट, सेव एंड रिफ्रेश। चलिए फॉन्ट साइज तो करेक्ट हो गया, बट I don't think कि उसकी रिक्वायरमेंट है, पहले ही बेटर था। कलर वाइट आई थिंक ये पहले ब्लू कलर में था ना, तो इसको करेक्ट करने के लिए किया। एंड ये जो मैसेज है हमारा, ये हम इसका भी कलर कर देंगे ना तो भी हो जाएगा वाइट। तो दोनों में से जहाँ लगा लो जैसा आपको सही लगता है। अभी आप देखोगे फॉरगॉट password ये राइट हैंड साइड पे है और ये लेफ्ट हैंड साइड पे है। इस केस में दोनों आपस में चिपके हुए हैं। कलर तो आपको ये देखो, आप हाईलाइट करके दिखा देता हूँ, दोनों चिपके हुए हैं, तो इसको भी राइट हैंड साइड पे भेजना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जो हमारा रिमेंबर बॉक्स है ये पूरा का पूरा बेसिकली हमारा एक डिव है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो justify content space between, save refresh. तो इसके आपस में जितने भी स्पेस है, स्पेस बिटवीन, उसको ये मैनेज करेगा। तो एक लेफ्ट पे रह गया और एक राइट पे रह गया। इसके बाद हमने क्लास दे रखा है रिमेंबर, इसे किया copy, paste, display flex, align item center, gap हो गया फाइव पिक्सल्स। आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ गैप मेंटेन हुआ और अलाइनमेंट सही हुआ। Colour white, save and refresh, perfect. अब हमारे पास एक बटन है इसके जस्ट बाद, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो, बटन टैग है। टैग है तो हम इसको डायरेक्टली लिख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे कहा बटन बॉर्डर नन, कि जो बटन है इसके बॉर्डर हमें नहीं चाहिए। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे देखो आप, ये बॉर्डर लगा हुआ है। रिफ्रेश किया, उस बॉर्डर को मैंने यहाँ से हटा दिया। कंट्रोल ज़ीरो से जूम वापस हंड्रेड परसेंट। थोड़ा सा गैप मेंटेन करेंगे, काफ़ी कंजेस्टेड है, so let's make it padding ten pixels. कम ज़्यादा करके देख लेना। जूम हंड्रेड परसेंट करके हम चेक करेंगे तो दोनों बराबर है। अब यहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे तो ये एजेस यहाँ पे कर्व है, बट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, ये शार्प एजेस हैं। सी दिस, मैं चाहता हूँ ये कर्व हो जाए, तो कुछ नहीं करना आपको, बॉर्डर रेडियस लगा दो यहाँ पे। So let's make it border radius fifty pixels.
ऑलराइट, तो ये भी हो गया यहाँ पे। जब मैं इस बटन के ऊपर ऐसे माउस लेके जा रहा हूँ ना, तो ऐसा फील नहीं हो रहा ये क्लिकेबल है। यहाँ हो रहा है, देखो आइकन चेंज हो रहा है, लेकिन इस केस में नहीं हो रहा। तो हमें क्या करना है, इसके कर्सर को चेंज करना है। तो बटन के ऊपर कर्सर पॉइंटर, तो अब ये उसको पॉइंट करेगा। सी दिस। अब हमें क्रिएट करना है ये वाला इफेक्ट। जब मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो यूज़र नेम यहाँ पे ऊपर शिफ्ट हो रहा है, एंड बाहर क्लिक करता हूँ तो वापस अपनी जगह पे as a place holder act कर रहा है। वो प्लेस होल्डर तो नहीं है बट स्टिल। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का एक एनिमेशन भी आ रहा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखो एक तो ये वैलिड होता है प्रॉपर तरीके से, और दूसरा होता है हमारे पास फोकस। फोकस मतलब जब किसी चीज़ के ऊपर क्लिक हो तो क्या हो, ठीक है, उसे हम फोकस कहते हैं। माउस लेकर के जाने को हम कहते हैं यहाँ पे हॉवर या फिर एच ओवर। क्लिक हो जाने पे हम कहते हैं फोकस, कि क्लिक उसी के ऊपर है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे कहा जो हमारा इनपुट बॉक्स है कोलन वैलिड प्लस लेबल, जो उसका लेबल है, हमने यहाँ पे लेबल लगा रखा है, देखो लेबल फॉर इनपुट, उसके लिए comma at the same time ये कर लो as it is copy and paste, valid की जगह पे फोकस, फोकस प्लस लेबल, ये कॉमा हटा दो एंड दिस, याद से यहाँ से कॉमा हटा लेना। सो सॉरी ऑडियो अगर आपको अजीब लग रहा हो, मेरा गला थोड़ा सा ख़राब है बिकॉज ऑफ फीवर। यहाँ पे कर दिया मैंने इसको बैकग्राउंड कलर वाइट, कि वैलिड हो यानी कि इसके ऊपर क्लिक हो या चाहे फोकस हो तो बैकग्राउंड कलर कर देना वाइट। देखो बैकग्राउंड कलर हो गया वाइट। और जब फोकस रहेगा तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको ऊपर शिफ्ट कर देंगे थोड़ा सा, जिससे बैकग्राउंड कलर भी वाइट हो जाएगा। और जैसे ये शिफ्ट हो रहा है ना ऊपर की तरफ, साथ में इसका फॉन्ट कलर ब्लैक हो रहा है, वो भी हो जाएगा। तो मैंने कहा भाई जब फोकस होगा तो जो कलर है ब्लैक हो जाए, यानी कि font colour. Save and refresh, focus किया, ये देखो वाइट हो रहा है बैकग्राउंड और फॉन्ट कलर हो रहा है हमारे पास ब्लैक, इतना ठीक है। इसके बाद मैंने इसको कहा transform translate ten pixels comma minus twenty pixels. इन वैल्यूज़ को अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा करके आप देख लेना। सेव एंड रिफ्रेश। तो देखो आप, जैसा मैंने उसको कहा ना एक्स एक्सिस पे कितना रखना है, वाई एक्सिस पे कितना रखना है, टेन ट्वेंटी या माइनस में ऊपर की तरफ, वो हो गया हमारा। अब देखो ये है टेन पिक्सल्स, ये है एक्स एक्सिस। ग्राफ वगैरह आपने प्लॉट किया होगा तो आपको पता होगा इस डायरेक्शन में हमारा एक्स होता है, इस डायरेक्शन में वाई होता है। तो मैंने कहा इस डायरेक्शन में सिर्फ टेन पिक्सल्स जा, यानी कि लेफ्ट से राइट की तरफ टेन जा। तो देखो अभी यहाँ पे है, क्लिक करता हूँ तो वो इधर शिफ्ट हो गया, तो लेफ्ट से राइट की तरफ टेन पिक्सल्स, लेकिन ऊपर लेकर के जाना है तो वो हो गया हमारा माइनस में, ठीक है। अब ये फास्ट हो रहा है तो इसको एनिमेशन के जरिए स्लो करना पड़ेगा। चलिए उससे पहले लगा देते हैं कुछ पैडिंग, लेफ्ट और राइट से टू पिक्सल्स, टॉप और बॉटम से फाइव पिक्सल्स। चलिए इसके बीच में थोड़ा सा गैप आया, पहले चिपक गया था आपस में। Font size I think match, ये छोटा है और ये बड़ा है, सो कम कर देते हैं।
Let's make it eight pixels, बहुत छोटा है, सो 15 पिक्सल्स, परफेक्ट। अब इसको भी कर्व करना है, ये भी यहाँ पे शार्प एजेस हैं, इस केस में वो राउंड है। अब प्रॉपर राउंड नहीं करना, इसलिए हम कम वैल्यू पास करेंगे, तो हो जाएगा हमारा बॉर्डर रेडियस 5 या फिर 4 पिक्सल्स ट्राई करके देख लो, एंड जब क्लिक करेंगे तो कुछ इतना है, परफेक्ट। कंट्रोल 0। अब ये इकट्ठे हो रहा है, थोड़ा सा स्लो करना है इसको, सो हम लगा देंगे यहाँ पे ट्रांजिशन। ऊपर आ जाओ लेबल में, ट्रांजिशन point two S, point two हो गया हमारा टाइमर, यानी कि एक सेकेंड से भी बहुत कम। एस का मतलब है seconds. Save and refresh, see this. और स्लो करके दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। अब इसको यहाँ पे, इसको आप 0.1 समझ लो, 0.01 भी कर सकते हो और कम वैल्यू आप कर सकते हो। सी दिस. फॉरगॉट password का कलर चेंज नहीं हुआ जो कि मैंने किया था, कहाँ पे रखा हुआ है इसको हमने, so forgot password a tag, anchor tag का कर दिया मैंने कलर वाइट, परफेक्ट। अब इसको भी करेक्ट करते हैं थोड़ा। तो ये है हमारे पास sign up, copy paste. Text की जो अलाइनमेंट है ये आप देख सकते हो ना, लेफ्ट के साइड पे है। मैं चाहता हूँ ये सेंटर में हो जाए। आई थिंक आपको इतने में विजिबल होगा। Text align centre, colour white, तो ये हो गया सेंटर में, और जो कलर है वो हो गया white. Control 0। I think हमें इनपुट की हाइट बढ़ानी चाहिए या नहीं, सो मेरे अकॉर्डिंग तो थोड़ा सा बढ़ाना चाहिए। सो आ जाते हैं ऊपर, हाइट हमने इसको पैडिंग दे रखा है, सो लेट्स मेक इट 12। चलिए ऑलमोस्ट तो मैच कर गया इसके साथ। अब हमें यहाँ पे लगाना है ये, ये जो ऊपर का हिस्सा आप कर्व देख पा रहे हो ना, जो हमने हेडर की हेल्प से बनाया हुआ है, वो हम चाहते हैं कि यहाँ भी अप्लाई हो जाए। ठीक है, अब इसका फॉन्ट साइज़ वगैरह अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, इतना आप समझ चुके हो अब तक। तो हम यहाँ पे लगाते हैं उस कर्व को, सूडो Elements का यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे, हेडर बिफोर, अगर आपको CSS में कहीं भी डाउट आता है चैनल के प्लेलिस्ट में जाना और CSS को आप वहाँ पे डिटेल में सीख सकते हो। पोजीशन एब्सोल्यूट, बाय डिफ़ॉल्ट कुछ भी कंटेंट इसके अंदर नहीं रहेगा तो खाली। बेसिकली मैं एक वाइट एरिया बना रहा हूँ, तो उसके लिए मैंने कहा जो इसका विड्थ है वो कितना रहेगा, अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा करके देख लेना। मैं यहाँ पे कर रहा हूँ विड्थ 30 पिक्सल्स, हाइट 30 पिक्सल्स और बैकग्राउंड कलर, ताकि आप इसको देख सको। So background colour white, save and refresh. तो आप देखोगे कुछ इस जगह पे थर्टी थर्टी पिक्सल्स का कुछ बन करके आया है और वो हमारे इसके ऊपर आ गया, इसलिए अभी आप उसको प्रॉपर से नहीं देख पा रहे, राइट। थोड़ा सा शिफ्ट करते हैं इसको। मैंने कहा भाई लेफ्ट से और लेफ्ट को आ जा, तो माइनस थर्टी पिक्सल्स। थर्टी इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैंने उसकी जो विड्थ है ना वो थर्टी दे रखी है। अगर आपने फोर्टी किया हो तो फोर्टी पे मूव करोगे उसको, तो वो थर्टी की तरफ बाहर आ गया सीधे से। एक स्क्वायर बन करके आया है हमारे सामने, क्योंकि थर्टी थर्टी पिक्सल्स लिया है तो कॉमन सेंस है वो स्क्वायर बनेगा। टॉप से भी अलाइनमेंट देते हैं इसको हम लोग ज़ीरो, कि भाई टॉप पे पूरा जा करके चिपक जा। चलिए परफेक्ट है। Box shadow 15 pixels, 0 0 0 white, तो इसका यहाँ पे शेडो आ जाएगा, जिसके कारण ये फिल आउट हो गया। एंड ऑब्वियसली बैकग्राउंड हमारा काफ़ी डार्क है तो उसके ऊपर शेडो उतना विजिबल भी नहीं होगा, और वाइट कलर का है इसलिए जो गैप था वो फिल कर लिया मैंने यहाँ पे शेडो के ज़रिए, ठीक है। बॉर्डर, बॉर्डर टॉप राइट 50%, यानी कि बॉर्डर टॉप हैंड साइड से कितना रहेगा, तो बेसिकली वो छुप गया इस जगह पे, वो इस जगह पे 50% हुआ है, ठीक है। आई थिंक बैकग्राउंड कलर हम इसका ट्रांसपेरेंट भी दे सकते हैं, परफेक्ट। तो यहाँ से वो कर्व जैसा कि मैंने आपको कहा हुआ, और बाकी हिस्से को मैंने यहाँ पे ट्रांसपेरेंट कर दिया, ठीक है। अगर आपको समझ में ना आ रहा हो सो रेड करके दिखा देता हूँ। सी दिस, इतने को मैंने बॉर्डर रेडियस की हेल्प से यहाँ पे कर्व किया, बाकी को ट्रांसपेरेंट करके गायब कर दिया। चलिए ये एज इट इज़ कर लो कॉपी, पेस्ट, इसको कर देंगे राइट, माइनस हटा देंगे, यहाँ पे आ जाएगा लेफ्ट, और यहाँ पे कर देंगे हम इसको आफ्टर। इस जगह पे आ चुका है। सो राइट से इसको कर दिया हमने minus thirty pixels. All right, कुछ इस जगह पे इसकी अलाइनमेंट है। ऑल राइट, तो जो शेडो भी है ना वो भी अब हमें दूसरे तरफ से चाहिए, तो इसको आप कर दोगे माइनस। पहले कुछ इस तरीके का था, अब यहाँ पे हम अप्लाई कर देंगे शेडो माइनस की तरफ। परफेक्ट है, कंट्रोल ज़ीरो। और जो फॉर्म मैंने आपको स्टार्टिंग में चेक कराया वो बन करके यहाँ पे तैयार हो चुका है। मेरी पूरी कोशिश थी कि इस वीडियो के अंदर आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप बहुत ही ईजी वे में समझा दी जाए और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.